कि दोस्तों मैं एक पहले भी एक पार्ट इसका बना चुगा हूँ क्योंकि यह अग्या वीडियो मेरे लिए इन दिक्त करें को एक वीडियो में हम्लग कॐँए और पार्ट टू बना रहा हूं जा देखिए इसका मेरा क्यblowing बहुंस आई है है इसके अश्डि आप देखोगे अल्टिमेट सेप मैंने नर्सरी से सेलेक्ट किया था 250 रुपीज में तमीन लाडु सेलम से आप येकिन निकरोगी मैंने जिस दिन इसकी पैस ब्रांच को देखा ये काफी बड़ा था इसके मैंने एर लेरिंग भी करी है और लेरिंग से प्लांट भी लगाया है देखें काफी नहीं नीव लिफ इसमें आरही है तो वह दी बड़िया प्लांट है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एक दिन में ऐसे ही स्विमिंग प्ल गया तो उस ताइम पर मैंने एक वहां से एक मैंने वोगन बिला देखा मैंने क्यों नहीं बारिस का टाइम है अप प्लांट में एक आप चीज देखोगे यह आपको यह कि निक्रों कि एक सी डेड़ महीनी वैसे कवे सही रहा है ड्राई ड्राई लग रहा था कि यह जल गया उपाड़ के फैंकने वाला था क्योंकि मेरे दूसरे प्लांट को भी खराब कर रहा है पर इस पिछले पांस यह स और मैंने थोड़ सी वायरिंग भी करीए कि नीचे तरफ करने के लिए और यह टूटने लग गया था इसलिए मैं छोड़ दिया इसको पर देखिए यह मैंने यह एक हंटिंग बंसाई का ही टाइप है मैं लेकर आया था महां से और यह मैंने लगा दिया था तो यह इसमें इसे में ग्रोत करन लगए है और यह मैंने काशकड बहले हैं यहां पर देखिए की लगगा जिसमें बरिदा क्ष्टर करते हैं यह हैं अच्छा खास फासा मुझे मिल रहा है यह उपर वाला मुझे रडिशनम मिल अब दूसरा मैंने इसमें यहां पर नप क्ष्ट करीए Sounds क इसे एक्चली जो वह केस्केड होता है वह सेप इसमें मिलेगी नॉर्मली लोग ऐसे बना देते हैं केस्केड बनता नहीं है यह यह यहां पर टॉप और यह जो फेस्ट ब्रांच है यह नीचे की तरफ आ गई है तो यह फुल केस्केड इसको इजीली बनाए जा सकता है अभी भी इसमें ब्रांचे आप देखो कि तो काफी ब्रांचे हैं और जो मुझे थोड़ी और शेप देनी है इसको वह तो टाइम पर टाइम चलती रहेग एक अच्छा बहुता है पोट जो सेरेमिक पोट हो थोड़ा हाइट का इसमें हमें से कैस्केड में हाइट वाला पोट रखना पर चाहिए तो बहुत ही शांदार प्लांट लगेगा यह मैं तूफिटीन लेका था और काफी एज था मुझे पसंद आ गया था मैंने का अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों यह जो मैंने जो पॉनी टेल पाम है एक पाम की वराइटी है और इसका मैं पहली बार मैंने मेरे घर में लगाया था और मैंने आपको वीडियो भी बना के दिखाया कि इसको ग्रोथ कैसे करें मैंने बहुत ही चोटे सेलोपोट में इसको लगा एक पानी में कमी डाल पाता हूं पर फिर भी यह अच्छी ग्रोथ कर रहा है तो इसमें कोई खास बात नहीं है तो यह थोड़ा सा अलका सा अब यह ड्राइब हो जा रहा है तो थोड़ा सा मोश्या इससे फुछ लगा हूँगा भी यह प्तिक तीक टागर रहे बहुत अच बिजनस के परपस से मेरा शोक के परपस से कर रहा हूं, करता हूं, तो इसलिए मैं जो भी मुझे पोट मिलता है उसे, यदि यही किसी दूसरे पोट में होता है, अच्छे पोट में, तो शांदार प्लांट लगता है, अब देखे इसको, फिर भी यह काफी हद तक अच्छा लग रहा है, अब देरे देरे इसमें नई लीफ आजेंगे, तो पुरानी लीफ उसको हटा दूँगा, और यह बहुत ही शांदार लगता है, क्यों कि जब लेक आया तब वहां से नरसरी से 50 रुपीज में, काफी डिमेज कंडिशन में था है, अब दोस्तों, मैं आपको ऐ जादा लोगों ने पसंद किया है, और जिसको मैं लग बग एक महीने पहले लेके आया था, और वो प्लांट एक महीने में इतने सारे लोगों ने देखा, काफी लोगों ने देखा है, और आप भी प्लीज देखिए उसको, इमें किस कंडिशन में अपने ओफिस की दिवार बहारत का जो सवस्ता अभयान चल रहा है उसमें इन लोगों ने दिवार से निकाल के फैंका था इसको क्योंकि वहां से दिवार ओफिस की दिवार को नुक्सान पहुंचा रहा है तो लोगों फैंक था मैंने सोचा यार यह मेरे लिए किमती बन चकता है मेरे लिए अच्छा बनेगा मेरे घर पे बहुत सब्सक्राइब देखिए उस दिन लेके आया था उसका वीडियो है इसमें आप लोग जरूर देखिए वह इतना अच्छा वीडियो है वह इसमें पूरी कटिंग करके उसको इसमें लगाने का वीडियो है वह और आज उसके दो महीने बाद में इक महीने बाद में वाद में 22 चेप्टमबर की बाद है आज 22 अक्टूबर है लगव तो एक महीने बाद में इसमें यह प्रोफेस है यह इसको छोड़ दीजिए क्यूंकि यह उसी की ब्रांश थी लगए पर यह वाला मेरा मैन प्लांट था जिसमें आप देखेंगे यह द और बन्यान बन्यान ट्री है इसे बढ़ का पेड़ भी बोलते हैं कितना स्यांदार है देखिए ग्रोथ देखेंगा दिल खुस हो जाएगा बहुत ही बढ़िया है और इसकी मैंने और भी दूसरी बढ़ान चीज़ जितनी हो सकते थी मैंने कटिंग करके जमीन में लगा दी स सब की सब ग्रोथ कर रही है और आप उसको मैं चाहता हूं कि वह वीडियो देखें जिससे आपको पता चले कि किस कंडिशन में इसको हंट करके लाया था और आज इक इस कंडिशन मुझे मिल गया है अब देखिए अलड़ी इसका जो ट्रंक है वो तोड़ा सेप में इसको स सब्सक्राइब करना इसको मैं इसको मैं इसको मैं आल पूट में थोड़ा आने वाल टाइम पर इसको डालूगा पर अभी साल बर इसको टाच नहीं को ऐसी पोट में मैं ग्रोथ करने दूंगा क्योंकि यह सस्ता टिकाव पोर्ट है मेरा 50 रूपीज कर और यह फ्री का प्ल सब्सक्राइब करते हैं जो मैं आपको इसकी वायरिंग कर दिखाई थी और पोटिंग के दो वीडियो इसके हैं दो है या एक है मुझे याद नहीं रहा है बट आप देखिए इसके काफी से पोचुगी है अब इसमको टॉप में मचाता हूं कि टॉप में थोड़ी जो राउंड करके देखिए यहां पर राउंड करने के बाद में यह काफी तक पेड़ जैसे लगेगा और इसके स्टक्चर भी ऐसी बोला मैंने यह सेलम से ही मैंने लेका था यह फिफ्टी रुपीज का प्लांट था यह प्लांट और यह वाला प्लांट एक ही नर्सरी से जो मतलब जिनको कोई भी सेलेक्ट नहीं कर रहा था वह प्लांट में लेका है मुझे एजट प्लांट मिल गया था और तो मैं उसके बनाने की करी और मेरे को लगा कि 50 रुपीज ज्यादा नहीं है अपने को करना चाहिए और इसके स्ट्रिक्टर आप देखिए नहीं मैंने तो वह वाला है तो आने वाल टाइम पर यह अच्छा बनेगा मुझे पूरी उमीद है इसलिए मैंने दिखाया था कि इसके ग्रोथ होई कि नहीं क्योंकि जब मैंने इसके कटिंग और वाइरिंग करें तो उसका लग रहा थी यह थोड़ा पता नहीं सेरवाई करेगा या जन जाए गया कि और मैंने सेलोपोर्टा अबुलादे लागा है तो सब्सक्राने पहलगा है और भी तोड़ी प्लांट की वीड़े कीडी उसके ओपर बेट जाते हैं तो मैंने एक दूपाल अगक एसपर अब हले फोड़ा ठीक है तो तो थोड़ा, प्र स्कूंक्र मैं सैम अब इसमें को संदुड़ा बानी रहना चील भार बार का बने ओर लगया जहdogs की दिर्चियव है इस यह ठाउप लगारा आए है तो टिर्च that moral में लगाता है यह इसको को बारद्नस्ट करन बोलते हैं कि मैंने लगा ईधता वीडियो नहीं है कि यह पाइकस का यह कटिंग ती जो इसमें लगाई है और इसका वीडियो है जो जो बार्ड सनेक बड़ बर्ड नेस्ट सनेक प्लांट है इसका मैंने वीडियो अभी आया था बनाया था और यह देखिए समें ग्रोथ और इसके अंदर से अब देखेंगे आपको दिखता हो इसके अंदर से एक मुट्व किया है यह देखें कि इसकी जो रूट्स है जा देखें कितनी अच्छी रूट्स इसमें डवलप होना सुरू हो गई है और यह बहुत शांदर प्लांट लगता है कहीं भी आप टेबल पर भी रख सकते हैं कहीं भी रख सकते हैं कहीं ब्रकुन इसके प्लांट फिरी में लेगा है अभी लगाया था यह जो प्लांट है यह फाइकस की वराइटी है इसका इसके जो यह बहुत ही कोस्टली पहला कोस्टली प्लांट पर फॉर फिप्टी रुकीज का खरीदा जा अब देखे अभी इसमें कुछ कीड़े लगे होंगे लेखे लिप्स को खराब करते हैं यह मैं पहले भी आपको एक वीडियो बना चुका अपर उडाला नहीं था इसके पिर उपर ऐसे यह उस सेप में है थोड़ा अभी जैसे कुछ एक्ट्रा वांच मेरे को काम की नहीं है यह वरांच काम की नहीं है तो कुछ ब्रांच जो मैं आने वाल टाइम पे इसको कट कर दूँगा इसके बगर आप देखिए फर्स ब्रांच सेकेंड ब्रांच बैक ब् इसके नाम सब मुझे याद है भी दिमाग से निकल गया है तो यह वाला भी बहुत अच्छी से अप में है इसकी रिपोर्टिंग का वीडियो आया था और उस टाइमा ने इसकी लीफ कुटिंग भी की थी पर अब देखिए इसके कितनी ग्रोथ बड़िया ग्रोथ होगी है अगर द jacket और आने वाल टाइम पे में इसको मैं इन ब्रांच के रूप में डाल आप करोगा इस ब्रांच को यहां से कट्किया जायगा यह जो इनने से दोतिन ब्रांचे है उनको कट्किया जाएगा एक पैड़ यहां पर बनाए जाएगा, एक पैड़ यहां बनाए जाएगा, ऐसा मेरा प्लानिंग है, हो सकता इसमें कुछ चेंज भी हो जाए, क्योंकि, यह दे की एक बैक ब्रांच इसमें, सही अपने को मिल गई थी, यह वाली, इसके वारिंग भी आपने, मैंने आपके सा यह पिसले दो यह तीन महीने के, क्योंकि मैं तमिलाडू से अभी ट्रांस्परो के आया था, तो मेरे साथ बहुत सारे लग बग 20 प्लांट वहां छूट गए, क्योंकि इसको मेरे समान के साथ ट्रांस्पोर्ट करना तो डिफिकल्ट था, तो मैंने जो प्लांट यहां लेक करके क्योंको लगाए जाएगा वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा और यह मेरा गार्डन है तो आप देखिए इसका वीडियो ता यह ता इसमें का विशारी भिंडी और घुमार फली तुल्सी वारबठा का वीमन दिखा था इसमें भी देख सकते हैं आप ग्रोथ सुर प्लाइकस का यह प्लांट जब आप देखेंगे इसकी जब मैं सुरुआत में इसको 50 रुपिज में लेका था और आज की कंडिशन बहुत रात दिन का फरक है अभी इसमें काफी दिनों से मैंने काम नहीं किया वाट यह इसमें ब्रांचे बहुत ही बड़ी हमिली थी मुझ जब देखो कि सुरुआत मैंने कैसा प्लांट सेलेक्ट किया था अभी मैं इसको जब रिपोर्ट या करूँआ तब इसका वीडियो आएगा इस बहुत बड़िया प्लांट है सुरुआत में इसके देखों कंडिशन तो सोच नहीं सकते कि ऐसा से प्ले ले लेगा यह एक मै पास एक प्लांट है यह उपर रखे हैं यह रखें यह वह एर लेरिंग करें मैंने लगाया था वहां पर वीडियो दिखाए यह देखिए और यह यह मेरा को बन यह भी मैंनरसर इसलेक्ट कर बहुत ही बड़ी आसेमी के स्केलेट प्लांट है और इस पर अभी काफी दिन से काम नहीं किया इसलिए इसलिए हो गया है बाके भी आपको दिखाऊंगा अने वाल टाइम पर देखिए यह मेरा 50-50 रुपिज में अभी लेकर आया है मैं दस-पंदरा दिन पेले स्लेक्ट किया है इनके भी आने वाल टाइम पर वीडियो आएंगे यह एक ऐसा इसलेक्ट क